नमस्कार ये आकाशवाणी पटना है। अब आप धर्मेंदु प्रियदर्शी से प्रादेशिक समाचार सुनिए। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्षी दलों पर लोगों को गुमराह करने का लगाया आरोप। राज्यपाल लालजी टंडन के अभिभाषण के साथ कल से शुरू हो रहा है बिहार विधानमंडल का सत्र। केंद्रीय कृषि मंत्री राधामोहन सिंह ने कहा, देश तभी विकास के कीर्तिमान स्थापित करेगा जब महिलाएँ सशक्त होंगी। और पूरे प्रदेश में भक्तिपूर्ण माहौल में मां सरस्वती की हो रही है पूजा अर्चना। समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री ने कहा कि गरीबों, दलितों और जनजातीय लोगों को मुफ्त गैस कनेक्शन देने का काम तेजी से चल रहा है। श्री मोदी ने आज आंध्र प्रदेश में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि पिछले साठ सालों में जहां सिर्फ बारह करोड़ गैस कनेक्शन वितरित किए गए थे, वहीं एनडीए सरकार ने पिछले साढ़े चार सालों में रिकॉर्ड तेरह करोड़ गैस कनेक्शन दिए हैं। उन्होंने विपक्ष की आलोचना करते हुए कहा कि जिन दलों ने लोगों को धुएं में जीने के लिए छोड़ दिया था, वे ही अब झूठ का गुबार फैला रहे हैं।
जिन लोगों ने देश को धुएं में जीने के लिए छोड़ दिया था, वो अब देश में झूठ का धुआं फैलाने में जुटे हैं। झूठ की बुनियाद पर महामिलावट का खेल खेलने में लगे हैं। संगत का असर ये है, विकास के विजन को भूलकर मोदी को गाली देने की कॉम्पिटिशन में कूद गए हैं।
प्रधानमंत्री ने कांग्रेस पर उसके शासनकाल में राष्ट्र की सुरक्षा की अनदेखी करने और रक्षा क्षेत्र में कई घोटालों से जुड़ने का भी आरोप लगाया। श्री मोदी ने जोर देकर कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा के बारे में एनडीए सरकार का अलग दृष्टिकोण है। उन्होंने कहा कि रक्षा उत्पादन में आत्मनिर्भरता देश का स्वप्न है और यह सुनिश्चित किया जाएगा कि राष्ट्र की सुरक्षा के लिए हर संभव प्रयास किए जाएं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी कल पश्चिमी चंपारण जिले के बगहा में चौंतीस हजार करोड़ से अधिक की दस राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। इस अवसर पर केंद्रीय कृषि मंत्री राधामोहन सिंह भी मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद रहेंगे। केंद्रीय मंत्री अरुण जेटली ने राफेल मुद्दे पर कांग्रेस की आलोचना करते हुए कहा है कि इस सौदे से न केवल भारतीय वायुसेना की आक्रामक क्षमता मजबूत हुई है, बल्कि देश के हजारों करोड़ रुपये बचे हैं। एक फेसबुक पोस्ट में उन्होंने कहा है कि इस मुद्दे पर कांग्रेस के दावे झूठे साबित हुए हैं। श्री जेटली ने राहुल गांधी पर देश की संसद को सबसे अधिक नुकसान पहुंचाने का भी आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि सरकार किसी भी जांच एजेंसी के काम में हस्तक्षेप नहीं करती।
बिहार विधानमंडल का बजट सत्र कल से प्रारंभ हो रहा है। बीस फरवरी तक चलने वाले इस सत्र के दौरान कुल सात बैठकें होंगी। सत्र के दौरान सरकार वित्तीय वर्ष दो हजार उन्नीस बीस का बजट पेश करेगी। इस बार एक नई परंपरा की शुरुआत हो रही है। सत्र के पहले दिन राज्यपाल का अभिभाषण विधानमंडल के सदस्यों के बीच विधानमंडल के सेंट्रल हॉल में होगा। विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार चौधरी ने बैठक के दौरान सभी दलों के नेताओं से बजट सत्र के सुचारू संचालन और सार्थक विमर्श में सहयोग देने की अपील की है। उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री सुशील कुमार मोदी बजट सत्र के पहले दिन बिहार का तेरहवां आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। भारत वैश्विक स्तर पर कृषि के क्षेत्र में अपनी सशक्त उपस्थिति दर्ज करा रहा है और आने वाले समय में किसानों की आमदनी में और वृद्धि की संभावना है। सिक्किम के राज्यपाल गंगा प्रसाद ने ये बातें मोतिहारी के गांधी मैदान में आयोजित तीन दिवसीय कृषि कुंभ मेला के दूसरे दिन कही। मेले के दूसरे दिन आज महिला सशक्तिकरण सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस अवसर पर केंद्रीय कृषि मंत्री राधामोहन सिंह ने कहा कि देश तभी विकास के कीर्तिमान स्थापित करेगा जब महिलाएँ सशक्त होंगी। उन्होंने कहा कि आज देश की सीमा से लेकर जल, नभ और थल में महिलाओं की उपस्थिति मजबूती से हुई है। श्री सिंह ने कहा कि जीवन का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें महिलाओं ने अपनी सशक्त उपस्थिति दर्ज नहीं कराई हो। इस कृषि कुंभ मेले में देश भर के वैज्ञानिक और पूर्वी भारत के किसान बड़ी संख्या में भाग ले रहे हैं। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के आरक्षण बढ़ाओ बेरोजगारी हटाओ यात्रा पर कटाक्ष करते हुए पूछा है कि उन्हें बताना चाहिए कि राजद सरकार के पंद्रह साल के कार्यकाल में राज्य के कितने युवाओं को रोजगार मिला था। श्री मोदी ने ट्वीट कर कहा कि जिस कांग्रेस के साथ पार्टी ने पटना में जन आकांक्षा रैली की, उसी पार्टी के कारण उन्नीस सौ नवासी में भागलपुर के हजारों बुनकर बेरोजगार हो गए थे। श्रम मंत्रालय ने कहा है कि असंगठित क्षेत्र के 40 वर्ष तक की आयु के कामगार 15 फरवरी से प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना से जुड़ सकते हैं। इस योजना का उद्देश्य पंद्रह हजार रुपये तक की मासिक आय वाले असंगठित क्षेत्र के कामगारों को पेंशन उपलब्ध कराना है। योजना से जुड़ने वाले लाभार्थियों को साठ वर्ष की आयु के बाद तीन हजार रुपये मासिक पेंशन दी जाएगी। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी पटना से सुन रहे हैं। मुजफ्फरपुर जिले में एक निजी कंपनी के कार्यालय से लगभग दस करोड़ सोना लूट के मामले में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने इस मामले में वैशाली और समस्तीपुर में छापेमारी कर तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। मुजफ्फरपुर के वरीय पुलिस अधीक्षक मनोज कुमार ने बताया कि गिरफ्तार अपराधियों के पास से सात करोड़ से अधिक का सोना भी बरामद किया गया है। गौरतलब है कि पिछले छह फरवरी को अपराधियों ने मुजफ्फरपुर जिले के सदर थाना क्षेत्र के भगवानपुर इलाका स्थित एक निजी कंपनी से लगभग दस करोड़ रुपये मूल्य का सोना लूट लिया था। राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष के पद से हटाए जाने के बाद से नाराज चल रहे नागमणि ने आज पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री नागमणि ने पटना में संवाददाताओं से बातचीत में रालोसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा पर पार्टी के कार्यकर्ता माधव आनंद से नौ करोड़ रुपये लेकर लोकसभा का टिकट बेचने का गंभीर आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा कि सीट बेचने को लेकर कुशवाहा समाज में काफी नाराजगी है। श्री नागमणि ने कहा कि इस बार के लोकसभा चुनाव में उपेंद्र कुशवाहा और उनकी पार्टी के लोगों को कुशवाहा समाज वोट नहीं देगा।
उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में बसंत पंचमी के अवसर पर आज तीसरे शाही स्नान का आयोजन किया गया। प्रयागराज मेला प्राधिकरण ने दावा किया है कि लगभग दो करोड़ श्रद्धालुओं ने इस अवसर पर पवित्र स्नान किया। मेला प्रशासन ने श्रद्धालुओं के लिए आठ किलोमीटर लंबे चालीस स्नान घाट विकसित किए थे। वसंत पंचमी के बाद इस महीने की उन्नीस तारीख को दो और मुख्य स्नान पर्व आयोजित किए गए हैं। पिछले महीने की पंद्रह तारीख को मेला शुरू होने के बाद से अब तक तेरह करोड़ से अधिक तीर्थ यात्रियों ने प्रयागराज में पवित्र स्नान किया है। वसंत पंचमी के मौके पर आज राजधानी पटना सहित पूरे प्रदेश में विद्या की देवी माँ सरस्वती की पूजा अर्चना हर्षोल्लास के साथ की जा रही है। पूजा पंडालों को आकर्षक ढंग से सजाकर उसमें देवी सरस्वती की प्रतिमा स्थापित की गई है। सरस्वती पूजा के अवसर पर राज्यपाल लालजी टंडन, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी, विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार चौधरी और विधान परिषद के कार्यकारी सभापति हारूण रशीद ने प्रदेश की जनता को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। राज्यपाल श्री टंडन ने अपने संदेश में कहा है कि माँ सरस्वती की पूजा अर्चना से समाज में विद्या, बुद्धि, ज्ञान, कला, प्रेम, सद्भावना और समरसता का विकास होता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उम्मीद जताई कि राज्य में ज्ञान के स्वर्णिम प्रकाश का अधिक से अधिक विस्तार होगा। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी वसंत पंचमी और सरस्वती पूजा के अवसर पर लोगों को बधाई दी है। राष्ट्रपति ने अपने संदेश में आशा व्यक्त की है कि वसंत ऋतु के आगमन और ज्ञान की पूजा से जुड़ा यह त्यौहार परिवार, समाज और देश में शिक्षा और ज्ञान का प्रसार करेगा। भागलपुर, फारबिसगंज, सुपौल और पूर्णिया में कुछ स्थानों पर पिछले 24 घंटों के दौरान हल्की से मध्यम वर्षा रिकॉर्ड की गई है। प्रदेश में आज न्यूनतम तापमान रोहतास जिले के डेहरी में छह दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस रहा। मौसम विभाग ने अगले एक सप्ताह तक प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में आंशिक रूप से बादल छाए रहने और हल्की बारिश की संभावना व्यक्त की है। इधर कोहरे के कारण पूर्व मध्य रेलवे की अधिकांश ट्रेनें विलंब से चल रही हैं, वहीं कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। पूर्णिया जिले के बायसी थाना क्षेत्र से जब्त किए गए वाहन से पुलिस ने तीन अत्याधुनिक एके सैंतालीस राइफल और बारह सौ कारतूस बरामद किया है। कटिहार जिले के कदवा थाना क्षेत्र के असियानीपुर गांव में चार लाख रुपए की लूट के मामले में बारसोई पुलिस ने तीन अपराधियों को हथियार और लूटी गई रकम के साथ गिरफ्तार किया है। शेखपुरा जिला के नगर थाना क्षेत्र के पीरमुहानी से पुलिस ने हत्या के प्रयास के मामले में चार लोगों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। पटना जिले के खीरी मोड़ थाना क्षेत्र में जमरूह इमामगंज गांव से पुलिस ने सामूहिक हत्याकांड के आरोपी समेत बारह अपराधियों को गिरफ्तार किया है। अररिया जिले के रानीगंज थाना क्षेत्र के पहुंसरा पंचायत में उच्च क्षमता वाले विद्युत तार की चपेट में आने से तीन महिलाओं समेत आधा दर्जन लोग झुलसकर घायल हो गए। सभी घायलों को इलाज के लिए रानीगंज रेफरल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। और अब अंत में मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्षी दलों पर लोगों को गुमराह करने का लगाया आरोप। राज्यपाल लालजी टंडन के अभिभाषण के साथ कल से शुरू हो रहा है बिहार विधानमंडल का सत्र। केंद्रीय कृषि मंत्री राधामोहन सिंह ने कहा, देश तभी विकास के कीर्तिमान स्थापित करेगा जब महिलाएं सशक्त होंगी। और पूरे प्रदेश में भक्तिपूर्ण माहौल में मां सरस्वती की हो रही है पूजा अर्चना। इसके साथ ही आकाशवाणी पटना से प्रसारित प्रादेशिक समाचार का यह अंक समाप्त हुआ।
Traffic on the Delhi-Mumbai route has been affected since the last two days due to blockage of the railway tracks near Malana, Dungar and Sawai Madhopur district. The festival of Basant Panchami has been celebrated today with traditional fervor and gaiety. It is celebrated as Saraswati Puja on Panchami and Shukla Paksh in the month of Magh. The Kumbh Mela in Prayagraj over 1.5 crore devotees took a holy dip today during the third and final Shahi Snan on the occasion. The Shahi Snan was taken by saints and seers of various akharas at Sangam, the confluence of Ganga, Yamuna and Saraswati. President Ramnath Kovind and Prime Minister Narendra Modi have greeted the people on Basant Panchami. In cricket, the Indian men's and women's teams ended the tour of New Zealand with a defeat in the final 2020 internationals of the three-match series at Hamilton today. The men in blue lost the series 1-2. Put into bat, the Kiwis had posted a mammoth 212 4. In reply, Team India managed to make 200 for 6 in the allotted 20 overs. Early in the day, the Indians failed to bag a consolation win and lost final T20 by two runs. And that is the end of this news bulletin.